अब आते हैं सुर्ण मोलीकुलर आइन मोलीकुलर आइन का मतलब क्या है हमारे पास अगर मोलीकुल इलेक्ट्रोन को लूस या गेन करे तो क्या बनाएगा मोलीकुलर आइन बनाएगा वेना मोलीकुल loses or gain electrons resulting species is called molecular line मतलब हार कोई भी molecule हो चाहिए अगर वो molecular electron को lose करता है यह gain करता है तो क्या बनाएगा molecular iron मनाएगा अगर वो electron को lose करके बनाता है तो molecular caret iron मनाएगा जब क्या electron को gain करेगा तो molecular anion मनाएगा example को से दिए आप example दिए oxygen oxygen when loses one electron it form oxygen catein plus का मतलब क्या है oxygen catein but when it absorbs an electrons it form oxygen anine negative sign का मतलब क्या है anine सही है अगर oxygen atom हमारे पास electron को lose करता है तो oxygen catein बनाएगा ठीक इसी तरीके से अगर oxygen molecule हमारे पास electrons को absorb करता है मतलब gain करता है तो क्या बनाएगा oxygen anion लेकिन यह हमारे पास molecular anion के लाएंगे क्यों क्यों कि यहाँ पर हमारे पास atom atom electron को gain lose नहीं करता है जबके molecule molecule यहाँ पर electron को gain क्या लूस करता है यहाँ पर देखें यह oxygen atom है यहाँ पर अगर इल्ट्रों को count करें वन टू थ्री ओक्षिंड मोलिक्यूले इसको count करें वन टू थ्री फॉर फाइव अब थे सुफिंअ पर हमगर हैंजबंच करने बाएं हिजब एघर यहाँ पर क्षिंड मोल थच्छ्क यहाँ है कि याँ पर यह पर आइस घ्रम और यह था करतेंग्यों कि dolphins अहुं TB और पर और यहाँ पर 11 है यहाँ पर हमारे पास system ether domain भाल्यह कर इसने लेट्रों को gain क्या इसने ट्रों को गैंड क्या Oxygen ने तब इसके इपर क्यों शलड़ जाग गया Oxygen अने मतलब negative आयन आगिया और जichen लेटरों को गेन खरता है तो बनाता है Supra Oxide यह गाश्वियमुल के अगर हमारे पास मोलीक्टियूल या एटयम के पास अंपे ृलेक्टोन और वो मोलीक्टियूल Nh0 क्यों पाइंट कुछ ना हूँ लिकिन वह लगे इसा ओई भी हेफ करें इसा ऐन तो वह कलाता free radical, a radical is a molecule or atom that has at least one unpaired electron but this molecule or atom does not carry a charge like an iron because the number of orbiting electrons still matches the number of protons in the nucleus, यहाँ पर है कि, यहाँ पर बात यह है कि हमारे पास radical वो molecule वो atom है, मतलब कोई भी atom या molecule हो, जिसके पास unpaired electron हो, मतलब electron pair में ना unpaired हो, उनका हम बोलते है free radical, उनके उपाँ कोई चार्ज नहीं होता, नहीं वो iron किलाते हैं, क्यों? क्योंकि वो electron को गून या, वो electron को loose या gain नहीं करते हैं, npaired electron की वैसे वो radical किलाते हैं, क्यों और वो उनके पास जितने number of protons होते हैं, उतने number of electrons होते है radical के पास, example अगर हम देखें, hydro oxygen radical, hydro oxygen radical मतलब OH group, OH group अगर देखें, यहाँ पर यहाँ पर oxygen के पास दो unpaid electron है, यहाँ पर भी paired electron है, और यहाँ पर hydrogen और एक oxygen का आपस में क्या हो रहे है, paired बना रहे है, जबकि यह यह electron क्या है, single है, तो यह unpaid electron है, और radical भी हमारे पास reactive होते हैं, यह unpaid electron है, यह unpaid electron की वैसे क्या किलाएगा, radical का मतलब ही है ही कि हमारे पास किसी भी molecule और atom के पास क्या हो, unpaid electron हो, unpaid electron हो, और वो electrons orbit के अंदर revolve कर रहा हो, वो खिलाते हैं हमारे पास radical, इनके उपर कोई charge नहीं होते हैं, जिसे आइनिस के उपर होते हैं, सही है क्यों क्योंकि लिटॉन को लूज के अगे नहीं करते हैं, तो आज लेक्षर यहीं था किता सुडेंट कोई भी question कोई भी queries हो तो आप comment section पर पूछ सकते हैं, और इसके साथ साथ और मज़ीद वीडियो के लिए आप हमारे पेज को सब्सक्राइब कर लें, ओके लाफिस जजाके लाफिस